हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के सी चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ही कंपनी के बारे में, ठीक है। एंड मैनेजमेंट की अगर हम लोग बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट गाइडेंस उन्होंने सामने यहाँ पे रखे हुए हैं। सो अगर आप इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो या फिर आप प्लान कर रहे हो इन्वेस्ट करने का, तो डेफिनेटली ये वीडियो आप लोगों के लिए मददगार साबित हो सकता है। तो चलो शुरू से शुरू करते हैं। मतलब देखिए, बीच में आपको याद है कि कोविड आया था ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है, मार्केट ज़बरदस्त क्रैश हुआ था। एंड उसके बाद आपको पता ही है कि कुछ ही समय के बाद एकदम रॉकेट की तरह तेज़ी आई थी। हाँ, बुल रन हम लोगों ने एक्सपीरियंस किया था। एंड उसी बुल रन में काफ़ी सारे I P O आए थे, पचास साठ I P O यहाँ पे आए थे, ठीक है, अनाप शनाप वैल्यूएशन के ऊपर यहाँ पे आ चुके थे। बट हर कोई बुल रन में जो जैसा चाहे अंधा पैसा डालने के लिए रेडी रहता है, तो उसी चीज़ के चलते मतलब सौ की चीज़ हज़ार में भी बेची यहाँ पे जा रही थी। इनफैक्ट कुछ कंपनियाँ ऐसी भी थी जिनके I P O fully भरे भी नहीं थे, ठीक है, मतलब बुल रन से पहले उन्होंने ट्राई किया था, तो बुल रन में उन्होंने भी I P O लाया, उनका भी I P O premium में ऊपर चला गया, ठीक है, मतलब लिस्ट हुआ। सो, ये इतना ज़बरदस्त क्रेज़ देखने को मिला था। एंड तभी अगर देखा गया ना दोस्तों, तो पांच ऐसे कंपनीज थे उनके I P O काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर यहाँ पे हुए थे, क्योंकि वो बहुत बड़े कंपनीज हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी एंड टेक से जुड़ा उनका बिजनेस था। तो वो कौन सी कंपनी थी? यस, तभी वो कंपनियाँ थी Zomato, Paytm, Nykaa, Car Trade and Policy Bazaar. But ये जितने भी पांचों कंपनियाँ आई थी, जैसे कि आपको पता ही है, बहुत ही हायर वैल्यूएशन के ऊपर इनके I P O यहाँ पे आए थे। बट मार्केट में आपको पता ही हर कोई स्टॉक लेने के लिए यहाँ पे खड़ा था, तो ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी। बट आपको पता है तेज़ी टिकाऊ होना बहुत मुश्किल रहता है, अगर आपके पास अर्निंग्स नहीं होंगी तो, ग्रोथ नहीं रहेगी तो, ठीक है। एंड उसी के बाद आपको बताइए यहाँ पे बियर की एंट्री हो गई। एंड उसके बाद जो शेयर्स हम लोग को गिरते हुए देखने को मिले, जैसे कि कार ट्रेड की बात करें तो आज भी टॉप लेवल से तिरेपन परसेंट स्टॉक हम लोग को क्रैश होते हुए देखने को मिल चुका है। नायका की अगर हम बात करेंगे तो इकसठ परसेंट तक स्टॉक क्रैश होते हुए देखने को मिल चुका है। एक तरफा क्रैश है, आप देख सकते हो, लगातार गिरावट गिरावट गिरावट। कार ट्रेड में भी कुछ वैसे ही हम लोग को देखने को मिला। नेक्स्ट बात करेंगे तो पेटीएम, पेटीएम की तो हालत तो बहुत ही गंभीर है, अभी सत्तर अस्सी परसेंट तक क्रैश होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। पीबी फिनटेक पॉलिसी बाजार की बात करें तो चौबीस परसेंट, चलो निचले स्तर से कुछ तो रिकवरी होती हुई देखने को मिल रही है, ठीक है। एंड आखिरी कंपनी की अगर हम बात करें दोस्तों तो वो है Zomato. तो Zomato आप देख सकते हो वो भी तो ज़बरदस्त क्रैश हुआ था, बट फाइनली अगर आप बिजनेस प्रॉपरली करोगे तो ऑब्वियसली हम लोग को रिकवरी देखने को यहाँ पे मिल जाती है, उसके पीछे रीज़न रहता है। एंड Zomato अभी जाके प्रॉफिटेबल हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, मतलब शेयर होल्डर्स के भी हिसाब से, ठीक है। एंड इस वीडियो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो बात ही होने वाली है Zomato से रिलेटेड, उनके मैनेजमेंट से रिलेटेड कि क्या क्या पॉइंट्स उन्होंने सामने यहाँ पे रखे हुए हैं। सो काफ़ी ज़बरदस्त टर्न अराउंड स्टोरी हम लोग को Zomato की देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। कुछ पॉइंट्स मैंने इसके पहले भी आप लोगों को सिखाए थे, तो वही पॉइंट्स हम लोग को वापस रिवाइज होते हुए भी देखने को मिल जाएंगे। सो सबसे पहले फॉर्मेलिटीज़ आप देख सकते हो, Zomato एक ज़माने में इसी लेवल पे चलता था एक सौ साठ के आसपास, ठीक है। जब I P O यहाँ पे आया था, जिनको नहीं लगा उन्होंने वापस ऊपरी स्तर पे खरीद लिया। एंड उसके बाद तेज़ी टिकना मुश्किल थी because company के पास उतना प्रॉफिट था ही नहीं, ठीक है, अर्निंग्स थे ही नहीं, ठीक है। तो ये वापस रिकवरी यहाँ पे क्यों हो रही है, क्योंकि आपको बताइए कंपनी ने प्रॉफिट दिखाना स्टार्ट किया, ब्रेक इवन पॉइंट्स के ही चलते हम लोग को पता चला कि कंपनी अभी धीमे धीमे करके प्रॉफिटेबल यहाँ पे हो जाएगी करके। एंड उसके बाद जो कंसिस्टेंसी कंपनी ने दिखाई है, हैट्रिक दिखा दी प्रॉफिट की, उसके बाद मार्केट ऑटोमेटिकली उन चीज़ों को वैल्यू करता ही करता है। सो बेसिकली अगर देखा गया दोस्तों तो Zomato के साथ साथ blinkit ये भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी। एंड बाद में blinkit एंड Zomato, आप सभी लोगों को ये भी पता है कि इसकी जो पेरेंट कंपनी अगर आप चेक करोगे क्या नज़र आता है, Zomato. मतलब Zomato ने blinkit को यहाँ पे क्या किया था, खरीदा था। एंड blinkit आपको पता ही है कौन सी कंपनी है, क्विक कॉमर्स कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। मतलब आप ऑनलाइन यहाँ पे चीज़ों को फटाफट यहाँ पे मंगवा सकते हो एंड वही काम हम लोगों को blinkit करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो Zomato ने जब blinkit को खरीदा था तभी भी बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज यहाँ पे हुई थी, बहुत सारी चीज़ें हुई थी, क्योंकि खुद वो लॉस में थे। blinkit भी एक लॉस मेकिंग कंपनी, उनका कर्जा भी इनके ऊपर ट्रांसफर, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होने वाली थी। तो जैसे अगर देखा गया तो और भी स्टॉक में हम लोग को कठिनाई बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही थी, ठीक है, परफॉर्मेंस के हिसाब से बात करें तो। बट बाद में हम कह सकते हैं Zomato ने एकदम ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखा दिया एंड मैनेजमेंट की भी जो कमेंट्री हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ज़बरदस्त हम लोग को उस लेवल पे वो चलते हुए देखने को मिले। तो इस वीडियो की भी अगर हम बात करें दोस्तों तो जो Zomato का जो मैनेजमेंट है, अभी blinkit भी उसी के अंडर आ जाता है, उन्होंने blinkit से रिलेटेड ही कमेंट्री दी है खास करके, ठीक है। उन्होंने Zomato से रिलेटेड इतना ही कहा है कि आगे ये एक प्रॉफिटेबल ग्रोथ के हिसाब से चलता रहेगा। बट blinkit की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये एक ज़बरदस्त बड़ी कंपनी बनने वाली है। ये मैंने उनके मैनेजमेंट ने पॉइंट सामने रखा हुआ है, क्योंकि अभी हर एक चीज़ आप लोगों को कुछ चंद मिनटों में blinkit में आप लोगों को डिलीवर होते हुए देखने को मिल जाएंगे। चाहे फिर हम कपड़ों की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, मतलब क्या है कि जो चीज़ पहले हम लोग को अमेज़न फ्लिपकार्ट के ऊपर ऑर्डर करने के बाद लगभग लगभग एक दिन का इंतज़ार हम लोग को करना यहाँ पे पड़ता था, वही चीज़ें अभी आप ऑर्डर कर पाओगे blinkit के थ्रू एंड कुछ चंद मिनटों में, आठ मिनट, नौ मिनट, चलो दस मिनट पकड़ लो, चंद मिनटों में वो आपके घर में डिलीवर किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें फ़िलहाल तो blinkit यहाँ पे प्लान कर रहा है और चल भी रहा है। इसी से रिलेटेड ये जो टाइम है वो और रिड्यूस करने की वो कोशिश करने वाले हैं ड्यू टू कॉम्पिटिशन। कॉम्पिटिशन मतलब आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है, जेप्टो जेप्टो भी वैसे ही काम करता है, दस मिनट में आपको ग्रॉसरी प्रोवाइड यहाँ पे कर लेता है। अभी उन्होंने भी अपना टाइम कम कर दिया है, तो ये कॉम्पिटिशन हम लोग को blinkit का भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड उसी के लिए उन्होंने क्या किया है, और भी अलग अलग वेयर हाउसेस वो यहाँ पे ओपन करते हुए देखने को मिल रहे हैं मेट्रो सिटीज़ में, लाइक दिल्ली, मुंबई की अगर हम लोग बात करें तो तो जितना हो सके वो डिलीवरी का टाइम और रिड्यूस करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। एंड इसी चीज़ के चलते उन्होंने कुछ गाइडेंस भी यहाँ पे सामने रखे हुए हैं कि अगर आप दस साल तक का प्लान यहाँ पे कर रहे हो, हमारी कंपनीज को देखने की कोशिश कर रहे हो, सो उन्होंने ये भी कहा है कि ग्रोथ के हिसाब से आने वाले समय में blinkit Zomato को भी बीट कर दिया, ग्रोथ के हिसाब से, जिस हिसाब से वो आगे बढ़ेगा करके। तो ये भी पॉइंट यहाँ पे Zomato का जो मैनेजमेंट है उन्होंने Zomato के शेयर होल्डर के सामने यहाँ पे रखा हुआ है। प्लस उसी के साथ साथ कुछ और गाइडेंस उन्होंने प्रोवाइड किए हैं, खास करके सारे गाइडेंस ये blinkit से रिलेटेड ही है कि क्वार्टर वन की बात करें, क्वार्टर वन कब रहेगा, अभी तो क्वार्टर थ्री हुआ, इसके बाद अभी जनवरी फेब मार्च खत्म होगा तो क्वार्टर फोर के नंबर आएंगे, उसके बाद क्वार्टर वन मतलब हाँ अगले साल फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव की अगर हम यहाँ पे बात करें, ठीक है, उस हिसाब से अगर हम लोग कैलकुलेट करके देखें तो जो अप्रैल मई जून रहेगा तो उसमें जो क्वार्टर वन आएगा तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि blinkit का जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको Zomato की तरह देखने को मिल सकता है। मतलब E B I T A की अगर हम लोग बात करें, earning before interest tax and amortization, तो वो भी हम लोग को प्रॉफिटेबिलिटी में हम लोग को वो आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। फिलहाल तो नेगेटिव परफॉर्मेंस चल रहा है तो वो भी प्रॉफिटेबल तब्दील यहाँ पे हो जाएगा। मतलब ब्रेक इवन पॉइंट की वो बातचीत यहाँ पे कर रहे थे। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब आप ऐसा भी प्रॉफिटेबल नहीं बोलना चाहिए, चलो बी ई पी मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस, ठीक है। आपको अभी तक घाटा हो रहा है ना, तो अभी घाटा भी नहीं आ गया, आपको प्रॉफिट भी नहीं, एकदम जीरो न्यूट्रल पे आप यहाँ पे पहुँच चुके हो करके। सो E B I T A की अगर हम बात करें दोस्तों तो क्वार्टर वन में blinkit भी हम लोग को उस लेवल तक पहुंचते हुए देखने को मिलेगा, ये भी पॉइंट उन्होंने सामने रखा हुआ है। एंड रिसेंटली जो क्वार्टर थ्री में blinkit का परफॉर्मेंस हम लोगों को देखने को मिला है रेवेन्यू के हिसाब से डबल डिजिट ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। और इसी चीज़ को अगर हम लोग कंटिन्यू करें तो Zomato को भी काफ़ी अच्छा खासा फायदा तो यहाँ पे होगा ही होगा, क्योंकि blinkit भी अभी इन्हीं के अंडर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो जो तेज़ी देखने को मिले, Zomato का तो कॉन्ट्रीब्यूशन है, बट blinkit एक्चुअल में blinkit की जो डील थी उस वक्त काफ़ी सारे ब्रोकरेजेस ने ज़बरदस्त डाउनग्रेड किया था Zomato को, क्योंकि घाटे का सौदा था बहुत बड़ा। बट अभी उसके बाद हम लोगों ने जिस प्रकार से देखा कि जो परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है Zomato का एंड blinkit का, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिला। एंड ये जो भी तेज़ी देखने को मिले उसमें से हम कह सकते हैं मैक्सिमम जो श्रेय यहाँ पे जाता है वो blinkit के परफॉर्मेंस को ही जाता है, ठीक है। ऐसा क्यों, तो थोड़ी देर बाद मैं आप लोगों को बता दूंगा। बट Zomato का परफॉर्मेंस एकदम कमाल का देखने को मिल रहा है। अगर आप अभी चेक करोगे कंपनी के रिजर्व्स भी स्ट्रांगली बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, उन्नीस से बीस हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है। लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो नज़र आ रही है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो नज़र आ रही है। मतलब Zomato पहले भी डेट फ्री थे, अभी भी डेट फ्री नज़र आ रही है। And what about cash and cash equivalent, so चार सौ करोड़ का कैश भी कंपनी के पास फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। दो हज़ार दस में ही जस्ट अभी अभी स्टार्ट यहाँ पे हुई थी ये कंपनी, ठीक है। एंड अभी की अगर हम बात करें मार्केट कैप के हिसाब से, लाख करोड़ का मार्केट कैप शुरुआत में भी था, बट बाद में पचास परसेंट क्रैश हुआ एंड वापस बिजनेस जैसे जैसे ग्रो होते हुए देखने को मिला तो उन्होंने अपना वापस लाख करोड़ का मार्केट कैप यहाँ पे रिटर्न भी कर लिया। अभी भी देखा गया return on equity capital employed negative ही हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, बट धीमे धीमे करके पॉजिटिव अभी तब्दील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। कॉम्पिटिशन की बात करें तो ऑब्वियसली Zomato हम लोग को नंबर वन पे फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर मैं अभी आ जाता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ की ओर, वो है कंपनी के क्वार्टर के नंबर्स। यस, तो वो क्वार्टर के नंबर आप देख सकते हो दोस्तों, कंपनी लगातार हम लोग को माइनस माइनस मतलब लॉस लॉस लॉस, सिर्फ लॉस लॉस, लगातार लॉस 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 ही चल रहा था। एंड ये वाला जो पॉइंट है दोस्तों, that's it, ये है वो टर्न अराउंड पॉइंट जो मैं हमेशा आपको सिखाता था। कौन सा वाला, कि ब्रेक इवन, इसी को हम लोग कहते हैं बी ई पी, ब्रेक इवन पॉइंट की ओर प्रॉफिट के हिसाब से ये पहुंचते हुए देखने को यहाँ पे मिल गए। ये वाला कि कंपनी लगातार घाटे में थी, अभी यहाँ पे कंपनी ने पहली बार प्रॉफिट यहाँ पे दिखाया, उम्मीद की किरण दिखा दी, ठीक है। एंड उसके बाद आप देख सकते हो वापस कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ना, जैसे अभी मैंने कहा कि Zomato का शेयर इतना क्यों भागा, ये वाले जो नंबर्स थे ना टोटली आउटस्टैंडिंग, अठारह करोड़ के आसपास प्रॉफिट एक्सपेक्टेड था, डबल दिखाया थर्टी सिक्स। क्यों पता है? क्योंकि blinkit ने काफ़ी अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पे किया था, ठीक है। एंड इसी चीज़ के चलते और अच्छा तेज़ी हम लोग को देखने को मिल रहा था। एंड अभी की अगर हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें, एक सौ अड़तीस करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। सो ये जो टर्म मैंने आप लोगों को सिखाया ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है, तो यही चीज़ के चलते हम लोग को ये कंपनी काफ़ी अच्छा करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है कंसिस्टेंसी के साथ। सो ये जो बाकी के भी कंपनी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, अभी जो शुरुआत में मैंने आप लोगों को चार और कंपनियाँ दिखाए, तो उनमें भी आप लोग अगर चाहो तो बी ई पी का इंतज़ार यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि ये वो इंडिकेशन होता है जहाँ पे आपको पता चलता है कि हाँ कंपनी अभी प्रॉफिटेबिलिटी में यहाँ पे आ रही है, प्रॉफिटेबिलिटी में आएगी, अर्निंग्स नज़र आएंगे, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली ग्रोथ नज़र आएगी, तो शेयर के प्राइस में भी हम लोग को वो एक रिवर्सल देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि ऑलरेडी हम देख चुके हैं। एफ I S की बात करें फिफ्टी फोर, डी एस की बात करें तो पंद्रह सोलह परसेंट, पब्लिक की बात करें तो सत्ताईस परसेंट की होल्डिंग हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड एज यूजुअल अगेन वो चीज़ प्रूव बार बार होती हुई देखने को मिल रही है। थर्टी थ्री था पब्लिक, then thirty, then twenty seven, लगातार पब्लिक की होल्डिंग कम है, मतलब समझ लेना चार्ट पैटर्न ऐसा रहेगा, ठीक है। एंड अभी आप यहाँ पे देख भी सकते हो चार्ट पैटर्न कुछ वैसा ही देखने को मिल रहा है। Then आ जाते हैं दोस्तों कॉम्पिटिशन। कॉम्पिटिशन में क्या रहेगा भाई, इसका एक ही कॉम्पिटिटर, तगड़ा कॉम्पिटिटर की बात करें तो वो है स्विगी। दोनों के पास ऑलमोस्ट बोला जाता है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का मार्केट शेयर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड भविष्य में अगर मैं बात करूँ तो Zomato को टक्कर देने के लिए शेयर के हिसाब से बैक एंड पे तो कंपटीशन चालू हुई है, तो स्विगी भी हम लोग को लिस्ट होते हुए शायद से इसी साल भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Zomato का भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, मैनेजमेंट की कमेंट्री को भी आप चाहो तो फर्दर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो काफ़ी पॉजिटिव कमेंट्री उन्होंने देकर यहाँ पे रखी हुई है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।